पोलर आइसलैंड्स की पिघलने की वजह से अर्थ पूरा पानी से भर गया था और कहीं भी जमीन का एक भी टुकड़ा नहीं दिख रहा था। वहाँ के लोग अब एक फ्लोटिंग सर्कुलर एरिया में रहने लगे थे। पेड़ पौधे, मिट्टी, ये सब चीजें काफी ज्यादा यूनिक मानी जाती थी और वहाँ की करेंसी बन चुकी थी। मतलब कि अब इस दुनिया में पैसों का कोई वैल्यू नहीं है। वो सारा पानी बहुत ज्यादा खारा था और पीने लायक नहीं था, तो सभी लोग पीने के लिए अपना यूरिन फिल्टर करते थे और अपने यूरिन को ही पीते थे। चारों तरफ दूर दूर तक कोई भी जमीन नहीं दिखाई देती थी, लेकिन लोगों का मानना था कि अर्थ पर अभी भी एक आइलैंड है जो कि पानी के अंदर डूबा नहीं है और वहाँ पर वो जाकर जमीन पर रह सकते हैं, लेकिन आज तक किसी को वो आइलैंड मिला नहीं। यहाँ पर हमें एक आदमी दिखाया जाता है जिसका नाम मैरिनर होता है। उसने अपनी एक अच्छी बोट बनाई होती है जिसपे वो सफर करता था। यहाँ पर वो भी अपना यूरिन फिल्टर करके पीता रहता है और अपनी प्यास बुझाता है। उसके पास एक नींबू का पेड़ था, क्योंकि नींबू का पेड़ मिलना उस जमाने में बहुत ज्यादा यूनिक था। मैरिनर इतने सालों से पानी में रह रहा था तो उसे अब पानी में रहने की आदत सी हो गई थी। वो स्विमिंग भी मछलियों से ज्यादा तेज करता था और वो समुद्र के अंदर डुबकी लगा के अलग अलग चीजों को ढूंढता था, जिससे कि मैरिनर वो सब सामान एक्सचेंज करके दूसरे सामान ले सके। हाँ, वहाँ पे ऐसा सिस्टम था कि आप एक चीज देकर दूसरी चीज ले सकते हो। यहाँ पर चोरी का भी सिस्टम काफी ज्यादा बढ़ गया था। लोग एक दूसरे को मारकर अपनी चीजें चुरा लेते थे। जैसे कि यहाँ पर मैरिनर को एक आदमी मिलता है जो कि एक छोटे से बोट पर आया था। मैरिनर को पता था कि वो किसी पे भी भरोसा नहीं कर सकता, इसलिए वो उस आदमी को मारने की धमकी देता है। लेकिन यहाँ पर पता चलता है कि उस आदमी ने मैरिनर के नींबू के पौधे से सारे नींबू निकाल लिए हैं और वो उसे लेके भागने लगता है। तभी वहाँ पर पानी वाले गुंडे आ जाते हैं जो कि लोगों को मारकर उनकी चीजें छीन लेते थे। यहाँ पर मैरिनर ने अपने बोट को इस तरह बनाया था कि वो हाथ से पेडल मारकर बोट को बहुत ज्यादा तेजी से चला सकता है, लेकिन यहाँ पर दूसरे आदमी के पास नॉर्मल बोट थी, इसलिए वो फंस जाता है और मैरिनर वहाँ से भागकर निकल जाता है। मैरिनर जमा की हुई चीजों को एक जगह लेके आ जाता है जहाँ वो एक्सचेंज करके दूसरी चीजें ले सकता है। वो जब अंदर आता है तो वो उन लोगों को मिट्टी देता है जो कि काफी ज्यादा रेयर थी, और उसके बदले मैरिनर को बहुत सारे चिप्स मिलते हैं और वो उन चिप्स का यूज एक टमाटर के पौधे को खरीदने के लिए करता है। वो अपनी चीजें जैसे लेकर जाता रहता है, तभी वहाँ के लोगों को पता चलता है कि मैरिनर एक म्यूटेंट है, क्योंकि उसके कान के पास गिल्स है और उसके पैर मछली के पाँव से मिलते हैं। वो लोग मैरिनर को कैद करके एक पिंजड़े में रख देते हैं। यहाँ पे हमें एक बूढ़ा आदमी दिखाया जाता है जिसका नाम ग्रेगोर होता है और एक औरत जिसका नाम हेलन है, वो उससे बात करते रहती है उसी मिस्टीरियस आइलैंड का, और वो ग्रेगोर से पूछती है कि क्या ये सच में है। ग्रेगोर उसे बताता है कि हाँ ये सच है, और वो एक छोटी लड़की जिसका नाम इलोना है उसके पीठ पर एक टैटू दिखाता है जो कि उस मिस्टीरियस आइलैंड तक पहुंचने का रास्ता है। यहाँ पर ग्रेगोर को लग रहा था कि मैरिनर ने पानी में बहुत ज्यादा टाइम बिताया है तो उसे वहाँ की जानकारी जरूर रहेगी। तो ग्रेगोर मैरिनर के पास पहुंच जाता है जो कि कैद हुआ था। वो उसे उसी बच्चे के पीछे का टैटू दिखाता है और कहता है कि क्या तुम्हें इस बारे में कुछ भी पता है। मैरिनर को इस बारे में पता तो नहीं था, पर उसे ये इंटरेस्टिंग लगता है और वो ग्रेगोर से ये पिंजरा तोड़ने की मांग करता है, पर ग्रेगोर वहाँ से चला जाता है। यहाँ अगले दिन सभी लोग डिसाइड करते हैं कि मैरिनर को मार दिया जाएगा और उसे वो दलदल में डाल रहे थे जो कि काफी ज्यादा गहरा था। पर जैसे ही वो मैरिनर को उस दलदल में डालने वाले होते हैं, वही पानी वाले गुंडे आ जाते हैं जो कि उनके पूरी सोसाइटी पर हमला कर देते हैं। उनके पास काफी अच्छे वेपन्स थे जिसका यूज करके वो पूरी सोसाइटी को तहस नहस कर देते हैं। उन सारे गुंडों का एक लीडर होता है जिसका नाम डीकन होता है। डीकन को भी इस बारे में पता चल गया था कि अर्थ पे भी एक मिस्टीरियस आइलैंड है जहाँ पर पूरा जमीन है और वो उसी को पता करने के लिए उस सोसाइटी में आया था और वो उस बच्ची को ढूंढ रहा था। यहाँ पर मैरिनर बुरी तरीके से फंस गया था और दलदल में गिरते जा रहा था, पर हेलेन वहाँ आकर मैरिनर की मदद करती है और उसे बाहर निकालती है। उन गुंडों ने लोगों के रहने की जगह को पूरा तहस नहस कर दिया था और उस बच्ची को ढूंढ रहे थे, लेकिन यहाँ पर मैरिनर कैसे भी गेट खोल के हेलेन और इनोला को अपनी बोट पर जाने के लिए कहता है और वो उन दोनों को लेकर वहाँ से निकल जाता है। यहाँ पर डेकन और उसके सारे गुंडे उस बच्ची को ढूंढते ही रहते हैं, पर उसे क्या पता था कि वो मैरिनर के साथ निकल चुकी है। वो लोग के काफी दूर जाने के बाद मैरिनर हेलेन से कहता है कि उसे तुम दोनों में से किसी एक को फेंकना पड़ेगा क्योंकि बोट पे उसके पास ज्यादा खाने के लिए है नहीं और कुछ ही दिनों में खाना भी खत्म हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हेलेन मैरिनर से रिक्वेस्ट करती है कि वो दोनों को रहने दे। वो मैरिनर को रिझाने की कोशिश कर रही थी और उसे सेक्सुअली इंटीमेट भी कर रही थी ताकि मैरिनर उन दोनों को रहने दे। पर यहाँ पे हेलेन को पता नहीं था कि मैरिनर एक म्यूटेंट है और वो असेक्सुअल है, मतलब कि उसे औरतें पसंद नहीं है ना ही मर्द। यहाँ पर मैरिनर हेलेन और इनोला के साथ काफी ज्यादा बुरा बर्ताव कर रहा था क्योंकि मैरिनर को पता था कि इस कंडीशन में रहने के लिए उसे पहले खुद को देखना पड़ेगा, फिर वो दूसरों की मदद करने जाएगा। तभी मैरिनर के बोट के यहाँ पे एक आदमी आता है और वो उसे एक नक्शा देता है जो कि मिस्टीरियस आइलैंड तक लेके जाएगा, लेकिन वो आदमी बदले में हेलेन को मांगता है ताकि वो उससे अपनी प्यास बुझा सके। मैरिनर बिना कुछ सोचे हाँ कर देता है और वो आदमी हेलेन को नीचे बोट पर लेके चला जाता है। कुछ देर बाद मैरिनर को पता चलता है कि ये नक्शा नकली है और वो आदमी सिर्फ उसे गुमराह कर रहा था। तभी वो बोट के नीचे चले जाता है और उसे रोक देता है। मैरिनर कैसे भी करके हेलेन को बोट के ऊपर भेज देता है और उस आदमी को काफी ज्यादा मारता है और हेलेन को बचा लेता है। इस इंसिडेंट के बाद मैरिनर उन सभी को शिकार करने की टेक्निक बताता है कि वो कैसे शिकार करता है। वो डायरेक्टली पानी में कूद जाता है और उसके पीछे एक मॉन्स्टर आ जाता है जिससे कि वो उसे पकड़ लेता है और उनके खाने का इंतजाम करता है। यहाँ पे वो नरम नरम मांस गर्म करता रहता है और हेलेन और इनोला के साथ शेयर भी करता है। यहाँ पर मैरिनर का एक अलग ही साइड दिखाई दे रहा था। अब वो हेलेन और इनोला के साथ अच्छे से बात कर रहा था और उनकी केयर भी कर रहा था। वो इनोला को तैरना भी सिखाता है ताकि वो बुरे कंडीशन में खुद की हेल्प कर सके। तभी कुछ दूर पर डेकन और उसके गुंडे पहुंच जाते हैं और उन पर हमला ही करने वाले होते हैं। तभी मैरिनर अपनी बोट की स्पीड बढ़ा लेता है। वो बोट की स्पीड और तेज बढ़ाने के लिए एक पैरासूट का यूज करता है जो कि बोट को पीछे ढकेलता है और वो जल्दी जल्दी आगे बढ़ने लगते हैं। यहाँ पर उन्हें लग रहा था कि वो उन गुंडों से बच गए। तभी मैरिनर हेलेन से उस टैटू के बारे में पूछता है जो कि इनोला के बॉडी पर है। हेलेन मैरिनर को बताती है कि वो एक नक्शा है जो कि ऐसे आइलैंड पर लेके जाता है जहाँ पे पूरा जमीन है। लेकिन मैरिनर इस बात पर भरोसा नहीं करता और वो कहता है कि ये सिर्फ एक अफवाह है, इस अर्थ पर अब कोई भी ऐसी जमीन नहीं बची है जो पानी से ना घिरी हो। इसे प्रूव करने के लिए वो हेलन को एक बबल में डाल देता है और पानी के अंदर लेके चले जाता है। मैरिनर के पास खुद के गिल्स थे, इसलिए वो पानी में आसानी से सांस ले सकता था। और जब मैरिनर हेलन को पानी के अंदर लेके जाता है तब वो दिखता है कि पूरा सिटी पानी से भर चुका है और सारी बिल्डिंग्स और जमीन पानी से पूरी तरीके से भर चुकी है और कोई भी जमीन अब बचा नहीं है। यहाँ पर इनोला बोट पे अकेली होती है और वो पानी में कुछ मूवमेंट देखती है और तभी पता चलता है कि वो मैरिनर नहीं है, वो डेकन के वही गुंडे लोग होते हैं जो पानी से बाहर निकल जाते हैं और बोट पे अकेली इनोला को पकड़ लेते हैं। यहाँ पर मैरिनर और हेलन कुछ नहीं कर पाते और वो जैसे ही ऊपर आते हैं उन सारे गुंडों ने इनोला को पकड़ लिया था और अपने साथ लेके चले गए थे। उन्होंने मैरिनर के बोट को तहस नहस कर दिया था। इनोला के जाने के बाद हेलन काफी दुखी हो जाती है और इस बात का दुख हमें मैरिनर की शक्ल पे भी दिख रहा था। वो अब एक फादर की तरह रिएक्ट कर रहा था जैसे कि इनोला उसकी सच्ची की बेटी है। यहाँ पे मैरिनर को लग रहा था कि अब उसके पास कोई भी रास्ता नहीं है, वो लोग यहाँ पर बुरी तरीके से फंस चुके हैं। तभी वहाँ पर ग्रेगर अपना उड़न खटोला लेके आ जाता है और मैरिनर और हेलन को ऊपर बुलाता है। वो एक रस्सी की मदद से उस उड़न खटोले में आ जाते हैं और ग्रेगर को भी पता चलता है कि इनोला को डेकन के लोगों ने किडनैप कर लिया है, इसलिए ग्रेगर और मैरिनर डिसाइड करते हैं कि वो उसे जाकर बचाएंगे और वो अपने उड़न खटोले को डेकन के लोगों के पास लेके जाता है और उनके बोट पर पहुंच जाता है। यहाँ पर देख के लग रहा था कि मैरिनर को काफी गुस्सा आ गया है और वो एक एक करके डेकन के लोगों को मारने लगता है। यहाँ पर उसने धीरे धीरे करके डेकन के काफी लोगों को मार दिया था और वो डेकन के पास आता है और उसे इनोला को वापस करने के लिए कहता है। वो डेकन को धमकी देता है कि अगर उसने इनोला को वापस नहीं किया तो वो उसके पूरे बोट को उड़ा देगा। इसके बाद मैरिनर बोट के इंजन में एक जलती हुई छड़ी डाल देता है जिससे कि बोट का इंजन फट जाता है और बोट का आधा हिस्सा तहस नहस हो जाता है। डेकन इनोला को बाहर निकाल के एक प्लेन से भागने लगता है और वो जैसे ही भागने वाला होता है मैरिनर एक रस्सी लेकर उस प्लेन पे बांध देता है और रस्सी के दूसरे भाग को बोट से बांध देता है जिससे कि डेकन भाग ना पाए और वो प्लेन नीचे गिर जाती है। वो जब जाकर प्लेन में इनोला को देखता है तब इनोला को कुछ ज्यादा चोट नहीं लगी थी और वो उसे लेकर भागने लगता है। वहाँ पर ग्रेगर और उसके साथ ही उड़न खटोले से आ गए थे और वो एक रस्सी फेंकते हैं जिससे कि मैरिनर ऊपर आ जाए, लेकिन यहाँ पर मैरिनर इनोला को जैसे ही ऊपर लेके जाता है डेकन भी उस रस्सी की मदद से ऊपर आने लगता है। लग रहा था कि डेकन उन्हें जाने नहीं देगा, तभी हेलन ऊपर से एक ऑब्जेक्ट मारती है जो सीधा जाकर डेकन के सर पर लगता है और वो जाकर नीचे गिर जाता है। वो लोग कैसे भी करके मैरिनर और इनोला को ऊपर खींचते हैं और उन्हें लग रहा था कि अब वो बच जाएंगे, लेकिन तभी डेकन नीचे से उस उड़न खटोले पे फायर करता है जिसकी वजह से उड़न खटोला हिलने लगता है और इनोला नीचे गिर जाती है। डेकन अपने आदमियों से कहता है इनोला को पकड़ कर लेके आए पर यहाँ पर मैरिनर को जल्दी कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो इनोला अब उसके हाथ से चले जाएगी। मैरिनर अपने पैरों में एक रस्सी बांधता है और रस्सी का दूसरा हिस्सा उस उड़न खटोले से बंधा रहता है। वो उसे अपने पैरों में बांधकर कूद जाता है और इनोला को पकड़ लेता है और वो एक ट्रैम्पोलिन की तरह ऊपर वापस आ जाता है। तभी हमें पता चलता है कि वो रस्सी रबड़ की थी, जिसकी वजह से वो इनोला को बचाने में कामयाब हो जाता है और डेकिन के लोग आपस में टकरा कर मर जाते हैं। यहाँ पर मैरिनर और ग्रेगर इनोला के उस टैटू को अच्छे से देखते रहते हैं और उसे स्टडी करते हैं कि आखिर ये मैप कहाँ लेके जाता है। काफी स्टडी करने के बाद वो उस मैप को फॉलो करने लगते हैं और कई दिनों के सफर के बाद वो एक जमीन देखते हैं और वो पूरा एक आइलैंड था जो कि प्योर नेचर से घिरा हुआ था। वो लोग जब उस जमीन पर कदम रखते हैं तब वो काफी ज्यादा अच्छा फील कर रहे होते हैं, क्योंकि उन लोगों ने अपनी पूरी जिंदगी में जमीन देखा ही नहीं था। वो लोग उस आइलैंड के अंदर जाते हैं, लेकिन यहाँ पर मैरिनर को अच्छा नहीं लग रहा था। उसे कुछ घुटन जैसा लग रहा था, क्योंकि मैरिनर ने अपनी पूरी लाइफ पानी में गुजारी थी और वो एक पूरी तरीके से म्यूटेंट बन चुका था, जो कि जमीन पर ज्यादा देर तक नहीं रह सकता। तभी मैरिनर डिसाइड करता है कि वो यहाँ पर नहीं रह सकता और वो उन्हें छोड़कर वापस चला जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैरिनर का बहुत अच्छा संबंध बन गया था हेलेन और इनोला के साथ, और इनोला को तो मैरिनर काफी अच्छा भी लगने लगा था। लेकिन यहाँ पर दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था, मैरिनर को पानी में वापस जाना ही था, इसलिए वो उन्हें छोड़कर वापस चला जाता है और बाकी लोग उस पूरे आइलैंड पर अच्छे से रहने लगते हैं और यहीं पर स्टोरी खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी comment सेक्शन में बता दो, और हमारी टीम इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाते रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। तो मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट।